देखिए, जितना मर्जी कोशिश करे Arnab को एक था टाइगर बनाने की, लेकिन टाइगर ये जिंदा है और टाइगर हमेशा जिंदा रहेगा और Arnab शेर है, शेर, ये गीदड़ों पे हमेशा भारी रहे। कहीं भी, अ, टीआरपी स्कैम पे रिपब्लिक का नाम नहीं था, कहीं पे भी नहीं था, नाम था आज तक का और इंडिया टुडे का था। तो ये रिपब्लिक को कहाँ से ले आए? ये सिर्फ आज तक की जो इमेज है वो ठीक करना चाह रहे हैं और ये नहीं चाहते आज तक एक्सपोज हो, उसको वो एक्सपोज ना हो, तो इसीलिए उनका कैमरा इस वक्त वो रिपब्लिक की तरफ वो मोड़ रहे हैं कि रिपब्लिक को हाईलाइट करते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन इनको ये नहीं पता कि रिपब्लिक को ये बदनाम नहीं कर पाएंगे।
जी।
ये रिपब्लिक की छवि खराब करना चाहते हैं, ये रिपब्लिक की इमेज खराब करना चाहते हैं, लेकिन ये रिपब्लिक की इमेज खराब नहीं कर सकते।
जी।
उसके पीछे बहुत रीजंस हैं। रिपब्लिक जो भी दिखाता है वो जस्टिस दिखाता है, रिपब्लिक जो भी दिखाता है वो मुद्दे को दिखाता है, मुद्दे को भटकाता नहीं दूसरे चैनल्स की तरह।
जी, जी।
जो दूसरे चैनल्स हैं वो सीधा मुद्दे को भटका देते हैं, जो एक्चुअल वहाँ इंसिडेंट हुआ होता है, एक्चुअल जो केस होता है वो केस को डाइवर्ट कर देते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन रिपब्लिक बिल्कुल ये नहीं करता। लेकिन आज ये खुलासा हो गया है कि जो टीआरपी स्कैम है उसमें रिपब्लिक का कोई भी, अ, निशान नहीं था, रिपब्लिक वाज नॉट इन्वॉल्व और परमजीत सिंह वो एक्सपोज हो गए हैं, वो अपनी ही बात पे एक्सपोज हो गए हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी।
आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अगर रिपब्लिक का नाम लोगे तो आपको क्या लगता है कि सब मान जाएंगे?
जी। बिल्कुल।
130 करोड़ की जनता है वो रिपब्लिक का मान जाएगी कि रिपब्लिक टीआरपी स्कैम पे है, तो he is totally expose now.
हम्म। हम्म, हम्म।
और जहां बाकी बात है, बाग से भी अभी कॉन्फर्मेशन मिल गई है, बाग को बाकी ईमेल रिसीव हुई है रिपब्लिक को, जिसमें उन्होंने क्लियरली उस, उधर उस ईमेल पे क्लियरली मेंशन है कि रिपब्लिक इन्वॉल्व नहीं है, वो कोई और चैनल है जो इन्वॉल्व है।
जी, जी। जी।
और ये रिपब्लिक को बदनाम करने की जो पूरी सोची समझी साजिश है, ये सब फेल हो गए हैं उसके अंदर।
जी, जी। देखिए, Param Bir Singh का यहाँ पर आपने नाम लिया, बताना चाहूँगी Param Bir Singh ने बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, रिपोर्ट दिखाई थी, कहा था रिपब्लिक का नाम है, लेकिन इंडिया टुडे का नाम उन्होंने कहीं से कहीं तक नहीं लिया था। अब बार्क की मेल आ गई तो पर-, Param Bir Singh माफी मांगेंगे रिपब्लिक से?
देखिए, इस जो Param Bir Singh जिस पोजीशन पे हैं, जो कमिश्नर हैं, वो ऐसी स्टेटमेंट नहीं दे सकते। और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई, प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आप रिपब्लिक का नाम ले रहे हो और जब, अ, खुलासा हो रहा है, जब पता लग रहा है कि उस पेपर पे, उस पेपर पे इंडिया टुडे का नाम है, तो आप कैसे रिपब्लिक को कर रहे हो?
जी। हम्म। हम्म।
क्योंकि क्या उनको कोई प्रेशर था, कहीं से उनको प्रेशर था, या उन्होंने खुद बोला ये एक ऐसी पोजीशन पे इनको एक स्टेटमेंट देनी पड़ेगी, इनको माफी भी मांगनी पड़ेगी।
हम्म। जी।
और मैं बोलती हूँ जिस पोजीशन पे है ये ऐसी गलती नहीं कर सकते, इनको सस-, इस्तीफा देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये पोजीशन पे बैठ करके इतने बड़े चैनल के लिए, इतनी बड़ी एक नेटवर्क के लिए अपनी मन घड़न कहानी नहीं बना सकते।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
कोई छोटी सी चीज़ नहीं थी, ये बहुत बड़ी चीज़ है। और आप ऐसे पद पे बैठ करके दूसरे चैनल को, अ, आप, अ, गलत पोर्ट्रे कर रहे हैं, क्या इमेज उनकी खराब करना चाह रहे हैं, लेकिन वो अपनी इमेज खराब करके बैठ गए आज की डेट में।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
वो दूसरे चैनल की इमेज खराब कर रहे थे ना, लेकिन आज की डेट में परम सिंह की ही इमेज खराब हो गई है।
बिल्कुल, बिल्कुल। देखिए, सही बात आप कह रही हैं, Param Bir Singh ने अपनी ही इमेज यहाँ पर गिरा ली है। हाल ही में रिपब्लिक ने अपने आप को सही साबित करने के लिए एक स्टिंग ऑपरेशन भी किया है, जिसमें उन्होंने कांग्रेस प्रवक्ता के साथ स्टिंग किया है। उसमें जो कांग्रेस प्रवक्ता है ये बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि रिपब्लिक को बैन करके ही रहेंगे, और उद्धव सरकार ने एक पूरी टीम गठित की हुई है उनको बदनाम करने के लिए, रिपब्लिक को बंद करने के लिए। तो इतनी लंबी साजिश, सोची समझी साजिश कर रहे हैं, अ, Arnab गोस्वामी के खिलाफ, क्या कहेंगे इस पर?
आप ये देखिए, इतना इनको थ्रेट हो चुका है, इनको रिपब्लिक से इतना थ्रेट हो गया है कि ये एक पूरी की पूरी टीम बना दी है इन्होंने, कांग्रेस ने एक पूरी टीम बना दी है और वो टीम को ये गाइड करा है, स्ट्रिंग ऑपरेशन से पता लगा है कि टीम को ये गाइड करा है कि आपने पूरे एविडेंस लेने हैं, आपने इस हद तक जाना है कि रिपब्लिक खत्म हो जाए, रिपब्लिक बैन हो जाए, रिपब्लिक का नाम हट जाए।
हम्म। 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 हम्म।
मतलब आपको इतना थ्रेट है रिपब्लिक से, क्योंकि थ्रेट इसलिए है क्योंकि रिपब्लिक जो भी दिखाता है वो मुद्दा को दिखाता है।
जी।
अगर सिस्टम, अगर एजेंसीज अपना काम नहीं करती है तो रिपब्लिक अपना काम करता है, रिपब्लिक एजेंसीज का, एजेंसीज का काम करता है, रिपब्लिक जाता है वो मुहिम चलाना शुरू कर देता है।
बिल्कुल। हम्म।
अगर एजेंसीज काम नहीं करती तो वो जाके इन्वेस्टिगेट करता है।
हम्म।
रिपब्लिक वो तमाम कोशिश करता है जो लोगों को जस्टिस मिल सके, जिन लोगों को जस्टिस नहीं मिल रही होती, इनको ये प्रॉब्लम है।
बिल्कुल। हम्म।
मैंने तो पहले सोचा था और तमाम लोगों ने सोचा था कि ये दो तीन केस हैं जिनकी वजह से सरकार को प्रॉब्लम है, सरकार को थ्रेट है, लेकिन मैं गलत हूँ।
हम्म। जी। बिल्कुल।
दो तीन केस नहीं है, तमाम ऐसे केसेस है, बहुत सारे ऐसे केसेस है जिसकी वजह से इनको थ्रेट है कि रिपब्लिक अगर रहेगा मार्केट में, रिपब्लिक की अगर चैनल चलेगा तो ये बहुत कुछ खुलासा कर देंगे और कहीं ऐसा ना हो कि हम एक लूप में आ जाएं, हम खुद फंस जाएं अपने उसमें।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
इसलिए ये कोशिश कर रहे हैं रिपब्लिक को बंद करने के, रिपब्लिक को बैन करने की, पर रिपब्लिक बैन नहीं होगा। 130 करोड़ की जनता सिर्फ सात बजे की वेट करती है कि कब सात बजे और हम अपने टीवी खोल करके देखें, क्योंकि पता लगता है कि आज फिर कुछ नया खुलासा होएगा, ना कि दूसरे चैनल्स की तरह वो मुद्दे को भटकाया जाएगा।
बिल्कुल।
वो क्लियर कट मुद्दा दिखाता है और वो सिर्फ जस्टिस के लिए जाता है।
हम्म हम्म।
ये इनका इनके गुंडागर्दी देखिए, अगर प्रदीप कोई रिपोर्टिंग करता है या कोई भी बंदा रिपोर्टिंग करता है वो वहां से उठा लेते हैं।
बिल्कुल।
तो मतलब रिपब्लिक, रिपब्लिक अगर अपना काम करेगा तो दूसरे, दूसरे लोग आएंगे और उसको उठा करके ले जाएंगे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म, बिल्कुल। देखिए सही बात आप यहाँ पर कह रही हैं, गुंडा राज मुंबई में काफी देखा गया है, चाहे वो पालघर के साधुओं के साथ हो, चाहे सुशांत के लिए हो या दिशा के लिए हो, दिशा सालियान जिनका मर्डर हो गया है मुंबई में। और अब यहाँ पर रिपोर्टर्स को भी उठाया जा रहा है, मीडिया भी सुरक्षित नहीं है। गुंडा सरकार तो पहले से ही कहा जा रहा था महाराष्ट्र को, लेकिन पुलिस भी उसमें इन्वॉल्व हो गई है। Param Bir Singh कमिश्नर खुद इसमें इन्वॉल्व है। क्या कहेंगे, क्या पुलिस भी गुंडा राज बनती जा रही है?
देखिए, सिर्फ रिपब्लिक एक ऐसा चैनल है, रिपब्लिक के माध्यम से पता लगा था पालघर के जो आ, साधु हैं उनकी लिंचिंग हुई है, वहां पे पुलिस मौजूद थी, वहां पे कोई एक्शन नहीं लिया, रिपब्लिक ने टोटल रिपोर्टिंग करी।
जी।
फिर आया सुशांत का केस, फिर दिशा का केस, तो जितने ऐसे केस होते हैं वो खुलासा जो करता है वो रिपब्लिक करता है।
हम्म, हम्म।
सबसे पहले वो मुहिम चलाता है, अगर केस फाइल नहीं होता या केस आगे नहीं बढ़ता तो सबसे पहले मुहिम चलाता है।
बिल्कुल।
इनको इसी चीज की प्रॉब्लम है कि रिपब्लिक क्यों कर रहा है, क्योंकि दूसरे तमाम जो चैनल्स हैं उनके साथ खड़े हो जाते हैं और रिपब्लिक सिर्फ जस्टिस के लिए अपनी मुहिम चलाने लग जाता है, उसकी वजह से इनको प्रॉब्लम है, इसीलिए ये चाहते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो अगर प्रदीप की क्या गलती थी, प्रदीप की सिर्फ ये गलती थी कि वो कंगना के घर के बाहर बैठ के रिपोर्टिंग कर रहा था और वहां पे तमाम जो लोग थे वो वहां पे आकर के खड़े हो गए थे।
जी, जी, जी। हम्म।
इनको ये बर्दाश्त नहीं हुआ कि रिपब्लिक का इतना नाम बन गया है कि रिपब्लिक का अगर कैमरा देखेंगे तो तमाम लोग इकट्ठे हो जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनकी लोग लुकअप करते हैं रिपब्लिक को, क्योंकि रिपब्लिक कभी भी गलत इंफॉर्मेशन नहीं देता, वो बिल्कुल सही न्यूज देता है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
इसलिए आप कहीं पे भी देखेंगे अगर कैमरा होता है रिपब्लिक का तो तमाम लोग खड़े हो जाते हैं। इनसे ये बर्दाश्त नहीं हुआ, इनसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुआ, तो इन्होंने प्रदीप को उठाया और अंदर कर दिया।
हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये क्लियरली दिखाते हैं कि गुंडागर्दी है, अगर आप हमने हम आप हमारे साथ नहीं चलोगे तो हम आपको कभी भी उठा करके अंदर कर देंगे।
जी, जी। हम्म। जी।
आए दिन ये समन भेजते रहते हैं लोगों को।
हम्म, हम्म।
अब प्रदीप को ये उठा करके ले गए, अब प्रदीप को इन्होंने बुलाया थोड़े दिन पहले, कितना टॉर्चर किया, ये कोई बिहेवियर था पुलिस का?
जी, हम्म।
आप प्रदीप को बुलाते हैं, नौ घंटे इंटेरोगेशन करते हैं, नौ घंटे इंटेरोगेशन करने में आप उनका फ़ोन ले लेते हैं, आप उनको पानी नहीं पीने देते, आप उनको खाना खाने नहीं देते, उनकी माताजी इतनी परेशान हो रही थी नौ घंटे नौ घंटे आपने उनकी माताजी से उनको बात नहीं करने दी, वो बाहर निकलना चाह रहे थे पुलिस स्टेशन से, आपने वो भी निकलने नहीं दिया।
बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
एक तरफ़ आप प्रदीप के साथ ऐसे बिहेव करते हैं और एक तरफ़ अगर रिया चक्रवर्ती देख लो, जो सुशांत के केस में प्राइम सस्पेक्ट है, उसको आप वीआईपी ट्रीटमेंट दे रहे हैं।
बिल्कुल।
तो प्रदीप ने ऐसा क्या कर दिया?
बिल्कुल।
वो तो एक सीनियर जर्नलिस्ट है, उसको आपने उठा करके अंदर कर दिया, टॉर्चर कर रहे हो और रिया को आप वीआईपी ट्रीटमेंट दे रहे हो।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
रिया को आपने सिक्योरिटी भी दे दी, वीआईपी ट्रीटमेंट के साथ एक सिक्योरिटी भी दे दी।
बिल्कुल।
रिया का तो फ़ोन जब्त नहीं किया, प्राइम सस्पेक्ट का फ़ोन जब्त नहीं कर रहे, तो आप प्रदीप को क्रिमिनल दिखाना चाह रहे थे।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल।
आप जैसे बिहेव कर रहे थे, एक तो वो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस नहीं है, जैसे बिहेव कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट नहीं कहता कि आपने फ़ोन जब्त करने हैं, सुप्रीम कोर्ट ये नहीं कहता कि जो इन्होंने कोशिश करी फ़िज़िकल असॉल्ट की, कैसे आपने फ़िज़िकल असॉल्ट की कोशिश करी।
जी। हम्म। जी।
प्रदीप ने खुद बोला कि जब मैं उठा बाहर बाहर जाने के लिए, थोड़ा फ्रेश एयर लेने के लिए, उसको धक्का देके बैठा दिया गया, तो उसको कोशिश कर रहे थे, उसको डिमोटिवेट करते थे, उनको उसको इतना परेशान कर रहे थे, हैरेस कर रहे थे।
हम्म। हम्म हम्म। जी जी।
ये कोई तमाशा है?
हम्म।
पुलिस यहाँ पे है हमारी सुरक्षा करने के लिए, ना कि हमें दुत्कारने के लिए, हमें नीचा दिखाने के लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और जो रिपोर्टर है या कोई भी जर्नलिस्ट है, वो अपनी अगर आवाज़ उठा रहा है और वो सही दिखा रहा है, सही इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुंचा रहा है, तो आपको प्रॉब्लम है उसमें।
हम्म। जी। जी।
तो आप ये दिखाना चाह रहे हो अगर कोई आवाज़ उठाएगा तो उठा करके अंदर कर देंगे।
हम्म। जी जी।
कंगना के टाइम भी यही हुआ था, जब कंगना के टाइम पे लोग खड़े हुए थे वहां पे, तो जितने लोग थे तमाम लोगों को उठा के ले गए। तो मतलब ये गुंडा गैंग है क्या?
जी। हम्म।
ये गुंडा पुलिस बन गई है?
बिल्कुल।
पहले तो गुंडा सरकार थी थी लेकिन ये गुंडा पुलिस कब से बनना शुरू हो गई है, ये समझ में नहीं आता।
हम्म। हम्म देखिए, आप बिल्कुल सही कह रही है। कांग्रेस प्रवक्ता का जो स्टिंग ऑपरेशन है उसमें वो खुद ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जो टीम उन्होंने गठित की है उसमें आईएएस, आईपीएस और बड़े-बड़े पुलिस इंस्पेक्टर भी शामिल है। तो मतलब पूरा जो उद्धव सरकार है वो पुलिस को इस तरीके से कंट्रोल करता है कि पुलिस मीडिया के कर्मियों को भी उठा लेती है।
आप ये देखिए, जैसे आप कह रहे हैं इतने लोग हैं, अब तो खुलासा भी हो रहा है, इतने लोग यहाँ पे इन्वॉल्व है, तो ये देश को नहीं सर्व कर रहे, ये देश की जनता को नहीं सर्व कर रहे, ये सारे के सारे उठ करके Arnab के पीछे पड़ गए हैं।
हम्म।
ये कैसे Arnab के पीछे पड़ सकते हैं?
जी जी।
मतलब अपना सारा काम, क्योंकि ये जब स्टिंग ऑपरेशन हुआ तो क्लियरली वहां पे कांग्रेस के प्रवक्ता ने बोला है कि हम हमें और कोई काम नहीं है, हमें सिर्फ Arnab को बर्बाद करना है।
हम्म। जी जी जी।
आप कैसे बोल सकते हैं Arnab को बर्बाद करना है?
हम्म। बिल्कुल।
आप सारे काम अपने छोड़ देंगे, जिस चीज़ के लिए आप हायर किए हैं, जिसकी आपकी पोजीशन है, आप अपनी पोजीशन को जस्टिफाई नहीं करेंगे काम करके, आप वो काम छोड़ करके Arnab के खिलाफ एविडेंस इकट्ठे करेंगे और Arnab को बर्बाद करने की कोशिश करेंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और सूत्रों के हिसाब से ये भी पता लगा है कि उन्होंने कहा था ये तो भैया अभी शुरुआत है, रास्ता तो बहुत लंबा है।
हम्म हम्म।
तो क्या रास्ता लंबा है?
बिल्कुल।
इसका मतलब आपको इतना थ्रेट हो गया है एक मीडिया से, इसका मतलब मीडिया सही है।
हम्म हम्म।
जब चार बंदे उठ करके आपकी आवाज खिलाफ आवाज उठा रहे हैं ना, इसका मतलब आप बिल्कुल सही काम कर रहे हो, इसी वजह से।
हम्म। बिल्कुल।
तो आप बताइए, जब ये इन्होंने 50 मिलियन तक खर्च दिया है Arnab को बर्बाद करने के लिए, एक बंदे की आवाज रोक सकते हैं, दो बंदे की आवाज रोक सकते हैं, तीन बंदे की आवाज रोक सकते हैं, 130 करोड़ की जनता की आवाज़ नहीं रोक सकते।
हाँ हाँ। जी।
ये जितना Arnab को दबाएंगे और Arnab उतने ही आवाज़ उठाएगा, जितना ये उसको दबाएंगे वो आवाज़ उठाएगा, उसके इरादे बुलंद होंगे, उसके हौसला, हौसला बुलंद होएगा।
बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो मतलब ये जितना भी दबाएंगे ना, दुनिया और जनता और 130 करोड़ की जनता है वो Arnab के साथ खड़ी हो जाएगी।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए सही बात कह रहे हैं आप, Arnab की आवाज़ दबाने की यहाँ कोशिश की जा रही है और अब ये मुहिम चला रहे हैं कि जो रिपब्लिक भारत चैनल है उसको बैन करेंगे। बाकी चैनल्स की बात क्यों नहीं हो रही है यहाँ पर, जबकि उनका तो बार्क रिपोर्ट में भी नाम आया है, टीआरपी स्कैम में भी नाम आया है। Arnab गोस्वामी के पीछे ही क्यों पड़ गए? क्योंकि वो सच्चाई दिखाते हैं, क्या यही कारण है?
देखिए, जितना मर्जी कोशिश करे Arnab को एक था टाइगर बनाने की, लेकिन टाइगर ये जिंदा है और टाइगर हमेशा जिंदा रहेगा और Arnab शेर है, शेर, ये गीदड़ों पे हमेशा भारी रहेगा। Arnab ने जो रिपब्लिक के लिए मशाल जलाई है, इस मशाल को कोई भी नहीं बुझा सकता। तो आप बताइए Param Bir Singh कौन होते हैं, वो कौन होते हैं?
हम्म।
इस पोजीशन पे पहुंच करके वो ऐसी एक स्टेटमेंट बोल रहे हैं रिपब्लिक के लिए जो बिल्कुल सही है। और आज बताइए, अब, अ, हाई कोर्ट ने भी एक फटकार लगा दी क्योंकि वो गलत थे ना, वो गलत थे, उनको अब दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए और उनको माफी मांगनी चाहिए रिपब्लिक की, उनको Arnab के लिए माफी मांगनी चाहिए जो रिपब्लिक के लिए उन्होंने छवि खराब करनी चाहिए, रिपब्लिक का नाम खराब करना चाहिए, 130 करोड़ जनता को गलत इमेज दिखाना चाहने के लिए उनको माफी मांगनी चाहिए और उनको इस्तीफा भी दे देना चाहिए, क्योंकि इस पोजीशन पर रह के अगर ये ऐसे करते हैं तो अपने नीचे वाले पद वाले जो लोग हैं उनको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं?
हम्म। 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 जी। बिल्कुल।
उनको ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि आपको कभी भी ऊपर से प्रेशर आता है तो आप कुछ भी बोल सकते हैं, क्योंकि वो ऐसे तो है नहीं कि वो अपनी मर्जी से मनगढ़ंत कहानियां बना रहे थे।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
क्योंकि सूत्रों के हिसाब से जब कांग-, जब ये स्टिंग ऑपरेशन हुआ तो उसमें ये भी बोला कि ऊपर से प्रेशर आया है, तो कोई भी बात होती है तो ऊपर से प्रेशर आ जाता है।
हम्म, हम्म।
तो एग्जैक्टली हमें ये भी पता करना है ऊपर वाले हैं कौन, ऊपर वाले बैठ के क्या देख रहे हैं और प्रेशर मारी जा रहे हैं।
जी, जी। बिल्कुल।
तो ये जो ऊपर वाले जो प्रेशर है तो इनको भी झटका देना बहुत जरूरी है।
हम्म। जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मानवी जी। ये थी हमारे साथ मानवी तनेजा जी। इनका यही कहना है कि जो स्टिंग ऑपरेशन में कांग्रेस प्रवक्ता बोल रहे हैं कि हमें ऊपर से प्रेशर आता है, ये भी जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि ये ऊपर का प्रेशर है क्या, इस इनका भी नाम बिल्कुल सामने आना चाहिए, ये भी एक्सपोज होने चाहिए। आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए, देखते रहिए The Rajdharma।